सेख गुरु करावेज त्यार किता जन्दा कड़ा परशाद जिसनू के असी देग दे नाम नाडवी जान देयां इसनू कदों शुरू किता गया ते किस गुरु सहवान ने कड़ा परशाद पाव के देग दी प्रथा नू शुरू किता इस देग बनाण दी रीत कदों तो श शुरू होई इस दा की इतियास की पिछोकड है इस वारे अज पूरा इतियास जानांगे वाहिगुर जी का खाल सा वाहिगुर जी की फते इस वीडियो दे रही आसी दो इतियास संजे करन जा रहे हैं जो देग बनौन पाव के कड़ा परशाद देनार सबंदत हान तो अनुक इतियास बिल्कुल सही लगदा है कमेंट बॉक्स दे विचे जरूर संजे करना क्योंकि असी ये दोने ही इतियास अतियासिक तथा तो लेके तो डेनार संजे कर रहे हैं असी सारे ही जान देयां के शिरी गुरू नानक देव महरत जी ने सिख तरम दे विकास दे लई चार उदासियां कीती हैं ते इना ही उदासियां दे दुरान जुरू गुरू नानक देव जी ते पाई मर्दाना जी करतार पूर सहब तो एमनावाद वलनू जा रहे सां ता ओस समय ओहो अमर्त सर विखे रुके जिस समय गुरू पात्षा जी उदासियां दे दुरान अमर्त सर विखे पहुंचे सान उस समय नगर हरे तक नई वस्या सी ते चारों ही तरफ बिरान पे आ सी जा फिर जंगली इलाका सी बहुत जादा मातरा दे विच चाड़ियां ते बेरियां उग्यों हुईया सान एक जंगल दी तरा विच्या होया एक खेतर सी गुरुपात्षा जी रामकारंदे लई उथे बणी एक छपड़ी देकनारे द्रक्त हेट बैठ जान देने ते उथे बैठे जदो आम लोग पाई मर्दाना जी ते गुरुनानक देव जी नू देख देने ता उन्ना दे कोल पहुंच देने जदो पाई मर्दाना जी ते शिरी गुरुनानक देव जी छपड़ी देकनारे बैठे सान ता जो लोग ओना दे कोले पहुंच ता उन्ना दे वीचो एक पाई तारा जी ने गुरुनानक देव जी नू पुच्या के जेकर उन्ना दे लायक कोई सेवा होवे ता ओहू जरू जदो पाई तारा जी दे सेवा मंगन ते शिरी गुरुनानक देव जी ने पाई तारा जी नू आग्या देती के ओहु नाल दे ही पिंडा दे करा दे वीचो उन्ना नू दे सीख्यो खंड ते नाल आटा लेके और ता के ओहु देग त्यार कार सकन ते जाल दा प्रवांद उन्हा दे कोड ही सी क्योंकि ओ छपड़ी दे किनारे वेठे सान ते छपड़ी दा पाणी बहुत साफ सी। इस देग दो दबारा भी त्यार कार साकते हैं तक गुरु नानक देव जी ने फिर इते बचन कीते के एक समा आवेगा ज़लो इते हर रोज देग बरताई जाया करेगी हर रोज देग त्यार होया करेगी। जिते गुरु पात्षा जी छपड़ी दे किनारे उस बेरी दे द्राक देट बैठे सान जिसनु के दुख बंजनी बेरी दे ना नाल जाने जन्दा है जिते के बीबी रजनी ते उस दे कारवाले दा कोड दी बमारी ठीक होई सी। इस तरह गुरु नानक पात्षा जी दे बजना दे उनसार उना तो बाद शरी गुरु अंग देव जी दुझे गुरु सहवान भी उस तारती ते पहुंचे उना तो बाद ज़दों गुरु अमर्दाह जी नूँ अमर्थ सार्थी उस पावंतार ती दे बारे पता लगाता फिर ओ भी उते दर्शना लई आए गुरु अमर दाह जी तो बाद गुरु राम दाह जी ने अपना नगर ही उथे बसा दता ते उनना ने चाकराम दास पुरा ना दा नगर बसाया सी जिते उनने बबंजा बपारिया नो ले आके उथे बसाया ते इस तरह ए नगर भी बस गया ते उनना दा रजगार ते बपार पारदा भी एक बड़ा केंदर बन गया सी शिरी गुरु रामदा जी तो बाद पंजमे गुरु शिरी गुरु अर्जन देव महराज जी ने शिरी दर्वार सहव दियु सारी करवाई इस तरह गुरु नानक देव जी दे बचना दे सादकाही अमत सार्दियो पुवित्तर ता लेई सिखता रमदे वेच जादगार वन गई है इस तरह शिरी गुरु नानक देव जी दे बचना दे सादकाही उस दोख पंजनी बेरी अज भी दुखानू दूर का नमळी बेरी मननी जान दिये ते हो छपडी जिसे दे कनारे गुरु पातशा जी बैठे सान ओ दर्वार सहव दा श्रोवर दा रूप लए चुकी है इस तरह शिरी गुरु नानक देवजी दे अमत सर दीता रथी ते चन पैन दे नाड़ ही दर्वार सहव दी उसारी दे मुढ़ बाजे चुके सान इस तरह असी पहली साखी विच जाने है कि शिरी गुरु नानक देव जी ने पं गुरु नानक देव जी जो पाई मर्दाना जी रे नार उदासियां दे समय बगदाद दीत आरती दे पहुंचे सा बगदाद दीत आरती दे उपर उस समय बगदाद राज दे वेच्ट संगीत उपर बिल्कुल पवंदी लगाई हुई सी, पाव एसी के संगीत नू नाता पहला पाई मर्दाना जी न उठाके केंदेने के पाई मर्दाना जी तुसी रभाव छेडवपाव संगीत बजाओ शिरी गुरु नानक देव जी दे मुहों एहो जही गल सुनके जदो पाई मर्दाना जी शिरी गुरु नानक देव जी नो बेंती कार देने के गुरु जी तुसी ता जाने जानो के थे रवाव जाना पाव के किसे भी परकार दे संगीत दी मनाही है ता असे फिर किमें संगीत गा सकते हैं शिरी गुरु नानक देव जी ने कहा के पाई मर्दाना जी तुसी रवाव छेड़ो जो दो लोक संगीत नों सुनके कठे हुनके सवाल कारणगे ता उसे वक्त असी सारे सवाला ने जबाब भी देमागे ते तो अनू भी सारे जबाब पता लग जानगे ते गु पाई गुर्दाह जी ने अपनी रचनामा दे विच लिखे है जिनरा नाम है बगदाद गवन उसे वेचे गुरु नानक देव जी दे बारे पूरा डटेल दता गया है शिरी गुरु नानक देव जी तो आगया लेके जो पाई मर्दाना जी रवाव बिजाना शुरू कार आशा दी बार दा पाठ शुरू हो जानदा ते जिस दी अवाज अलाके दे विचे सुनाई दिया ते अलाके दे लोको ते कठा होना शुरू हो जानदे ने उसे ही अलाके दे विचे के मन्नेया पर मन्नेया मुसल्मान फुकीर दास्तगी रहनदा सी जो दो उस दे करना तक वाज पहुंच दिया गुरुनानक देवजी दे संगीत नूँ सुन दा है तो आपने मृदानू पर एदा है कि जाके इस संगीत नूँ बंद करा के आ हो ते नाल ही दसो के उनना नू नहीं पता के थे संगीत बजोना सुनना जा गोना इसाव दी मना ही है जो पीर दास्तगीर दे मृद शिरी गुरुनानक देवजी को पहुंच देने ता उनना दे दर्शन करके ते शिरी गुरुनानक देवजी दे मुखों इननी मिठी बानी सोन के उनने हाल हो जान देने ते नाल ही वापस मोड के पीर दास्तगीर नू सारा कुछ दास्त देने के ओहो सर्फ एक इंसान ही नहीं इस तरह जापदा है जिमें तार्ती दे उते खोद खुदा आ गए हूँण श्री गुरु नानक देव जिदी परसंसा अपने ही मुरीदा दे मुहों सोण के पीर दास्थगीर बर्दास्ट ना कार सकया क्योंकि ओ अपने आपनों बहुत बढ़ा दे महान समझधा सी पीर दास्थगीर खोद गुरुनानक देव जी को जान लिए तीयार हो गया ते नाल ही उसने लोकानूं भी कठा करके पीर दास्तगीर ने गुर्णानक देव जी कोड़ पहुंचन तो पहला ही अंतरत्यान होके सब कुछ पता लगा लेया सी के जो कुछ भी ऐसी खुदा दे बारे बोल देयां जा सोच देयां गुर्णानक देव जी उस दा बिल्कुल उल्ट का रहे ने जदो पीर दास्तगीर अपने मरीदाने नाल ते लोकाने नाल गुर्णानक देव जी कोड़ पहुंचे आता उस समय जप जी सहव जी दा पाठ हो रहा सी जिस वेच गुरु पात्षा जी गुरु नानक सहव जी फरमार है जब पीर दास्तगीर अपने मरीदान नाल ते लोकाने नाल गुरु पात्षा जी कोड़ पहुंचे आता तक ए संगीत ता तुम बन्त करवा ठीवेगा जो संगीत कुदरत देव है चीज्जां देविच है गुरु पाशा जीनी प्वासचान इंगे उसम मुसम्ज दे कहा कि हर एक चीज दे विच कन कन दे विच संगीत है सोर है ताल है जे कर एह संगीत या सोर ताल ही ताल तो बे ताल हो जावेगी पाब के सब कुछ बिगण जावेगा स्रिष्टि दी होंद खत्म हो जावेगी जेकर तरे अपने स्रीर दे विच जो दिल्दी ताड़कन सही चल रही है जो नावज अपनी रफ्तार दे नाल चल रही है जेकर उस दे विच कोई भी गड़डी हो जावे तेरे दिल्दी ताड़कन सही ना रहे सोर्तों बेसुरी हो जावे ता फिर तेरे स्रीर दा की हाल लादा पीर दास्तगीर दे मानू पर गैरा असर पहिंदा है ते एक पल दे लेई ओ भी सोचनी मजबूर हो यादा हून उसने गुर्णानक सहभ जी दी बाणी दे उपर और सवाल ठोने शुरू कार देते उसने कहा के तुसी बाणी दे वेजिन लखा ही अकास दे लखा ही पत सेहन तुसी साड़ी ही तरती दे बैठके साड़े ही खुदा नू गल्त सावितका रहे हूं साड़े खुदा सत अकास सत पताल दास देने प्रांतु तुसी बिल्कुल उसने ब्रुद बोल रहे हूं गुर्णानक सहभ जी ने उननारे सवालाना जबाब दन्दे होई फरमाय गुर्णानक सहभ जी ने अगे फरमाया के तुसी बोल रहे हैं क्योंकि उननारे सत अकास देखे से सत ही पताल देखे। इसलिए उन्होंने कोल 14 लोका न बरनन कीता है जाद के असी लखाई अकास देख रहे हैं ते लखाई पताल देख रहे हैं इसलिए असी एना दी गेंटी लखाई दास रहे हैं पीर दास्तगीर ने गुरु नार्क देव जी ने गल्ला दे जकीना करदे हैं केहा के जेकर तुसी लखाई अकास दे लखाई पताल दास देऊ ता साबित करके दखाओ फेर गुरु पात्सा जी ने केहा के तुसी अपने मुरीदां दे विचो उस अंसानों मेरे समने बठाओ जिस दे उपर ता उसी बहुत ज़्यादा जकीन करदे हैं जा जिसनों तो हाड़े तार्म दे वारे जा स्रिष्टी दे वारे सब तो ज़्यादा बद ग्यान होवे सेवक सानजे के जो के बहुत ज़्यादा बुद्धी मान सान ते ग्यान मान सान प्रांतु फेर भी लालच विच आगे पी दास्तगीर एचोंदा सी के उस तो बाद उसना पुत्तर ही उसनी गदी ते बैठे इसलिए उसनी अपने पुत्तर ते ही विश्वास ज़ता है पर जो के साचने रास्ते दे चल रहे सन इसलिए कई सेख गुरुआ ने अपने सर्दा लुआ नो ही गुर्गदी ते बठाया पर रहे थे ज़दो दास्तगीर ने अपने पुत्तर ते सर्तोबाद विश्वास जताया ता गुर्णानक देव जी ने उसने पुत्तर नो अपने बिल्कुल समने बठा लेया ते उस दिया अखा वंद करा के उसनो जपची सहव दा पाठ नाल करों लगे जिस तरह गुरुआ नानक सहव जी अगेगे बोल देगे ता उसलब पुत्तर पिछे-पिछे पाठ दा उचार्ण करदा गया जदो शरी गुरुआ नानक देव जी ने इकोंकार, सत नाम, करता पुर्ख, निर्पो, निर्वेर, मूल मंतर तो जपची सहव जी दा पाठ शुरू कीता ता उस दा पुत्तर मंतर मुग्द हो के अखा वंद करके पाठ नू गुरुआ नानक देव जी दे पिछे-पिछे जार दे समय ओहो अपने मान दे पक्खो ब्रह मंदा विचे पहुंच चुके सान ते होन ओहो लखा ही अकासा ते पताला दी पड़ताल का रहे सान पाई गुर्दाह जी फर्माओ दे हान के जब जी सहेव जी दे पूरे पाठ दी समापती होन तक गुरुआ नानक देव जी ने उसरे पुत्तर नू सारे ही खंडा ब्रह मंदा जो के लखा दी गेंटी विचे सान उनना दे दर्शन करवास देते सान शिरिगुर्णानक देव जी पीर दास्तगीर्दे पुत्तर नू लेके जदो सच खंड विखे पहुंचे था उनना ने पीर दास्तगीर्दे पुत्तर नू केहा के ए जहा काल जुक है जिते एक प्योव पुत्तर ते जकीन नहीं करेगा जिनना को चर असी इसनू साबित न शिरिगुर्णानक देव जी ने पीर दास्तगीर्दे पुत्तर नू केहा के होन बारी है के बाकीरी सारी संगत भी इनना ब्रेम मंडा दे वारे जानन पीर दास्तगीर्दे पुत्तर ने शिरिगुर्णानक देव जी ने उसनू अपना हाथ थग्गे कान लेकेहा ते जदो पीर दास्तगीर दे पुतर ने हाथ थगे कीता ता शिरी गुरुनानक देव जी ने एक बाटे दे वेचे देग नू परगड कीता ते ए बाटा पीर दास्तगीर दे पुतर नू देदता उस तो बार जरो पाठ दी समापती होई ता पीर दास्तगीर दे पुतर ने जरो अपन अमल इंसान नहीं सी, ओ भी पांच वाक्त दा नमाजी सी, जो के अपने तर्व दे बारे ते स्रिष्टी दे बारे काफी कोछ जान दा सी, जदो शिरी गुरुनानक देव जी ते उसनु सच खांड दे दर्शन करवाई, गुरुवाणी दे उचांद रही, उसनु सब कोज सच खाया था, उसने ए सच जान ले आ सी, के गुरुनानक देव जी कोई आम इंसान नहीं हन, इसलए उसने इस रिष्टी दे पूरे पेद नु जान ले आ सी, ते उस तो बाद गुरुनानक देव जी तो आग्या ले के पीर दास्तगीर दा पुतर बाटे वेच उह पारगट की ती गई देग सारे ही संगतां दे विच बरता हूंदा है ते जिसनों शक के सारे ही लोग अनंद मई महशूस कर दे हन, पीर दास्तगीर जदों ओ देग ले के अपने मुँ विच पाउंदा है ता शकन तो बाद श्री गुरुनानक देव जी अग्ये सवाल कर दा है के जबी देग जा कड़ा परशाद दे नाम नाल जान दे हां जोदों पीर दास्तगीर ने गुरुनानक देव जी अग्ये एक होर सवाल आर्च की दा के की असी इसनों दवारा भी त्यार कार सकते हैं तो उस तो बाद श्री गुरुनानक देव जी ने उथे फिर देग त्यार अपने जीवन काल देवेच ए पहली वारसी जदो उनाने बगदादी तार्ती दे उपर देग तियार कीती ते शांकता देवेच बरताई एथे एक होर बहुत ही महातबुन गल दसन जो गया के कई संगतानू एशंका होवेगा के पुराणे समया देवेच दा खंडदी वरतो ही नहीं सीखीती जन्दी पर साड़ी सारी ही संगतनू हाथ वन के वेंती है के कोई भी सवाल जा कोई भी गलत कमेंट लिखन तो पहला उस साखी दे एतियास वारे जरूर जान लेया करो सिखी दिया साखीया दे उपर शाक कार्ण तो पहला अपनी शर्दा बनोनी जरूर सिखो क्योंकि जो भी एतियास लिख्या गया है उस वेच जेकर खंडदी वरतो कीती गई है तता हनो यह थे दस दिये कि शिरगुनानक देव जी तो पहला वी बहुत सारे पाक्त जिना ने अपनी रच नामा देवेच खंडदी वरतो कीती है। पाग्त नाम देव जी अपने रचनामा विच फ्रमों देहन के कब हुँ खीर खांड क्यों न पावे। प्रांतु मिठास देता औरते जो मिठा वर्तिया जन्दा शकर जा गोड़नों ही खंड ना देता गया है प्रांतु एन रचनामा तो जरूर सद्ध हुनदा है के उस समय खंड शाब जरूर पहलना तो ही वर्तिया चले आ रहे है। पहलना चाहिदा है। ज़न या वीडियो नू बाद तो बाद शेयर करया करो। इनना दोना साख्यान शारवन कान तो बाद तो हाड़े की विचा रहान इस साखी देवारे तुसि अपनी रहा कमेंट बॉक्स बेच जरूर पें सकती हो। सब तो बड़ी वेंती है केड़े पेंड़ी या शहर तो तुसी ये वीडियो सुन रहे हूँ, किरपा करके कमेंट बॉक्स बेच पहलना देता रही, इस बार भी अपने जवाब पे जंदी जरूर कर पालता करनी। कार साकते हूँ, ता कि असी भी जानू हो सकी है, तो सोन दे ले तो हड़ा बहुत बहुत ता अनवाद, त्या आसदा हद्यां फेर भी अन जाने वेचे कोई गलती हो गई होवे, ता पोलिचों को माफ कारना, वाहिगूर जी का खालसा, वाहिगूर जी की फते।